हाई क्या बर्गर एक्सप्रेस है हाँ बढ़िया मुझे एक स्पेशल बर्गर चाहिए शुक्रिया ओ रुके रुके उसमें ना प्याज निकाल दीजिये मुझे प्याज पसद नहीं है थांक्स और हाँ केचप भी मट डालना और बिना मीट का हाँ मैं शाकाहरी हूँ बहुत पढ़िया शुक्रिया और बन भी नहीं मुझे गलूटन अलर्जी भी है हाँ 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 बस मतलब मुझे बस सालेड का पत्था चाहिए शुक्रिया आम तोर पर जिस व्यक्ति की बात हो रही है उसकी जेंडर पहचान जलकानी के लिए जेंडर सर्वनाम इस्तमाल किये जात कि कोई उसके का इस्तमाल करने वाले हो लेकिन वे स्त्री जैसा महसूस न करते हो या उसका उल्टा भी कुछ लोग जेंडर नौन बाइनरी यानि खुद की न स्त्री न पुरुष के रूप में पहचान कराते हैं या इन दोनों के बीच या इन दोनों के पार अनुभव करते हैं ऐसे में वे बहु अचन जैसे हमारे आपके या इस प्रकार के अन्यविकल्पों का इस्तमाल करते हैं वे जिसे अक्सर लोगों के सम्हू के ये इस्तमाल किया जाता है इसे किसी एक व्यक्ति के लिए भी इस्तमाल किया जा सकता है उधारन के लिए वे अपनी बाइक से दुकान तक गए और यह भी हो सकता है कि किसी व्यक्ति को कोई सर्वनाम इस्तमाल करना न पसंद हो और उनके बारे में बात करते हुए केवल उनके नाम का उपयोग किया जाए बहुत सारे सर्वनाम हैं जिनका इस्तमाल किया जा सकता है जरूरी नहीं है कि आप वो सब के बारे में पता हो और क्योंकि किसी को देख कर हमें पता नहीं चलता कि उनके सर्वनाम क्या है इसलिए जरूरी है कि आप उनसे पूछ कर उनके सर्वनाम का इस्तमाल करे यहां किसी व्यक्ति की इनसानियत और पहचान का सम्मान करने का मुल संकेत है किसी के सर्वनामों को जान बूझ कर नजर अंदाज करना उनके आतमबिश्वास और आत्मसमान पर बुरा प्रभाव डाल सकता है कुछ लोगों के सर्वनाम समय समय पर बदलते रहते हैं जिसका मतलब है कि आपको हमेशा उनसे पूछ कर सुनिश्चित करना होगा कि आप उनका सम्मान कर रहे हैं। अगर आपसे किसी का सर्वनाम लेने में गल्ती हो जाती है, तो उस बात को बढ़ाईए नहीं, बस माफी मांग ले और इससे बहतर करने का प्रयास करते रहे। और अगर आपको मदद की जरूरत हो, तो किसी विश्वसनी बड़े इंसान से सहयोग और मदद मांगे। झाल करते हैं, तो किसी विश्वसनी बड़े रहे भी मांगे नहीं, तो किसी विश्वसनी बड़े जे बड़े ज़े रहे आपको मांगे।